Hello everyone, welcome to our channel. आज हम इस वीडियो में कुछ और डिजीज़ को देखेंगे और इम्यूनिटी के बारे में भी जानेंगे। हमने इस चैप्टर की दो वीडियोस ऑलरेडी कवर कर ली हैं। अगर आपने उनको नहीं देखा है तो उनको आप पहले देख लो ताकि आपको ये वीडियो बहुत अच्छे से समझ आ सके। तो हमने पहले की दो वीडियोस के अंदर कुछ बैक्टीरियल डिजीज़ को देख लिया है, वायरस के डिजीज़ को देखा है, प्रोटोजोन के डिजीज़ को देखा है। आज हम कौन से नए पॉजिटिव एजेंट की डिजीज़ को देखेंगे, वो है वॉर्म्स की डिजीज़। तो पहली कौन सी डिजीज़ है वॉर्म्स की? एस्कैरियासिस। तो ये होती कौन से वॉर्म से है? एस्कैरिस वॉर्म से होती है। अगली बात कि जो एस्कैरियासिस है ये बच्चों के अंदर सबसे ज़्यादा होने वाली बीमारियों में से एक है। अगली बात आती है कि पैथोजन की एंट्री कैसे होती है। तो contaminated vegetable, fruits and water के थ्रू ये होती है। अब होता क्या है कि कई लोग इतना ध्यान नहीं देते हैं बच्चों को खिलाने से पहले और वो कंटेमिनेटेड चीज़ें बच्चों को खिला देते हैं, जिसके अंदर क्या होता है, ये एस्केरिस वॉर्म होता है और बच्चे को क्या हो जाएगा फिर एस्केरियासिस हो जाएगा। अब मान लो इन्फेक्शन हो गया तो कहाँ पे इफेक्ट होगा आपकी बॉडी के अंदर? इंटेस्टाइन के अंदर इफेक्ट होगा। हम अब इसके सिम्टम देख लेते हैं। तो अगर आप सिम्टम देखोगे तो पहला सिम्टम है इसका इंटरनल ब्लीडिंग। कहाँ पे, कौन से एरिया के अंदर होगी? इंटेस्टाइन के अंदर होगी। उसकी वजह से क्या हो जाएगा, आपको फीवर हो जाएगा। और ब्लीडिंग होती है तो ब्लीडिंग से क्या रिलेटेड होता है? अनीमिया, क्योंकि ब्लीडिंग होगी तो आपका हेमोग्लोबिन काउंट भी कम हो जाएगा और आप अनीमिक हो जाओगे। नेक्स्ट चीज़ क्या है? ब्लॉक्ड इंटेस्टाइन पैसेज। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि जब ब्लीडिंग होती है तो म्यूकस वगैरह निकलता है, वो क्या करता है, इंटेस्टाइन के पैकेज को, पैसेज को सॉरी, ब्लॉक कर देता है। अगली बात आती है ट्रीटमेंट। इसका ट्रीटमेंट कैसे होता है? तो इसकी मेडिसिन अवेलेबल है जो एस्केरिस वॉर्म को ख़त्म कर देती हैं। और सबसे बेस्ट क्या है, आप क्लीननेस रहो, मतलब जब भी बच्चे को कुछ खिलाते हो तो उस चीज़ को अच्छे से क्लीन करो और हमेशा अपने इर्द गिर्द जहाँ पे वो खेलते हैं बच्चे, उस एरिया को भी क्लीन रखो। एक बहुत इंपॉर्टेंट बात नोट करने वाली ये कि जो एग होता है, किसका, पैरासाइट, यहाँ पे पैरासाइट क्या है, एस्केरिस, इसका जो एग होता है ये रिलीज़ हो जाता है किसके थ्रू, फेसिस के थ्रू रिलीज़ हो जाता है और फिर ये जाकर कंटेमिनेट कर सकता है पानी और सॉइल को भी, और उससे क्या होगा, और ज़्यादा अमाउंट में इसके केसेस बढ़ जाएंगे। तो आपको क्या रखना है इस डिजीज़ के लिए, क्लीनिनेस बहुत ज़्यादा ज़रूरी रखना है। नेक्स्ट जो बीमारी है वो है एलिफेंटियासिस या फिलेरियासिस। अब देखो ये जो बीमारी है ये भी वॉर्म से होती है। कौन से वॉर्म से होती है? फिलेरियल वॉर्म से होती है। कौन से फिलेरियल वॉर्म से? वुकेरिया मलाई और वुकेरिया बैंक्रॉफ्टी, इन दोनों वॉर्म से ये वाली डिजीज़ होती है। नेक्स्ट बात आती है पैथोजन की एंट्री कैसे होती है। तो ये कैसे होगा? बाइट ऑफ फीमेल मॉस्किटो। कौन सा female mosquito? Culex, C U L E X, Culex mosquito के बाइट करने की वजह से बीमारी होती है।
अब अगर आपको ये बीमारी हो गई तो सबसे पहले कहाँ पे इफेक्ट होगा? लिम्फेटिक वेसल्स के अंदर इफेक्ट होगा। अब लिम्फेटिक वेसल्स क्या होती हैं? आप सभी को पता है कि आपकी बॉडी के अंदर दो तरीके के सिस्टम होते हैं, एक ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम और दूसरा लिम्फ सर्कुलेटरी सिस्टम। अगर आप देखोगे तो ब्लड के अंदर क्या होता है? आर्टरीज, वेन्स वगैरह होती हैं। ऐसे ही लिम्फ के अंदर क्या होता है? लिम्फेटिक वेसल्स होती हैं। अब जब ये अफेक्ट कर रहा है लिम्फेटिक वेसल्स को तो वहाँ पे कैसे अफेक्ट करेगा? ये एकोमुलेशन करा देगा लिम्फ का, लिम्फेटिक वेसल्स के अंदर, और उसकी वजह से क्या हो जाएगा? स्वेलिंग हो जाएगी। अब इसके सिम्टम क्या होंगे? तो इसके सिम्टम है स्वेल स्वॉलो लोअर लिम्ब, मतलब पैर जो होंगे आपके स्वेल अप हो जाएंगे और उसकी वजह से क्या होगा? पेन होगा। कहाँ पे? टेस्टिस वाले एरिया के अराउंड। अब अगली बात आ जाती है इसकी ट्रीटमेंट कैसे होता है। तो इसका ट्रीटमेंट कॉम्बिनेशन ऑफ स्टीरॉइड और एंटी इन्फ्लेमेटरी ड्रग्स के थ्रू होता है। कभी-कभी इस इनके केसेस के अंदर ऑपरेशन भी करना पड़ता है। अब हमने वॉर्म्स वॉर्म्स की डिजीज़ देख ली, बैक्टीरिया की डिजीज़ देख ली, वायरस की डिजीज़ देख ली, प्रोटोजोआ की डिजीज़ देख ली। अब हमें किसकी डिजीज़ देखनी है? फंगस की डिजीज़ देखनी है। तो फंगस की कौन सी डिजीज़ है? रिंग वॉर्म। आपने देखा भी होगा रिंग वॉर्म, ऐड काफ़ी ज़्यादा आती है रिंग वॉर्म की। तो पैथोजन क्या है इसका? एक फंगी है। कौन सा फंगस हो सकता है? तो देखो माइक्रोस्पोरम हो सकता है, ट्राइकोफाइटन हो सकता है या एपिडर्मोफाइटन हो सकता है। अगली बात आती है इसकी एंट्री कैसे होगी। तो देखो एंट्री होगी इसकी सॉइल और ऑब्जेक्ट जो कि ऑलरेडी कंटेमिनेट होंगे, उसके थ्रू इसका ट्रांसमिशन होगा। नेक्स्ट और कैसे हो सकता है कि अगर आप टॉवल या क्लोथ्स इन्फेक्टेड पर्सन के यूज़ कर रहे हो या इवन कॉम भी यूज़ कर रहे हो तो आपको ये डिजीज़ हो सकती है। अब ये पता कैसे लगता है? तो देखो appearance of dry scaly skin. अब क्या हो जाएगा, आपकी जहाँ पे ये रिंगवॉर्म अटैक करेगा वहाँ की स्किन पूरी ड्राई हो जाएगी, स्केली लेसन्स हो सकते हैं और इचिंग हो सकती है, काफ़ी ज़्यादा इचिंग होती है। और याद रखना मॉइस्चर मतलब अगर आपको स्वेट होगा या ज़्यादा हीट होगी तो आपको ये काफ़ी ज़्यादा इरिटेशन कॉज करने वाले हैं। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि मॉइस्चर और हीट क्या करते हैं, फंगस को ग्रो करने में हेल्प करते हैं। और अगर आपको रिंग वॉर्म से छुटकारा पाना है तो आपको बिल्कुल कोशिश करना है कि आपको स्वेट मिनिमल हो। अगर आपको अपने आप ही स्वेट मिनिमल होगा तो आपकी ये डिजीज़ ईजिली क्योर हो जाएगी। अब हमने इतनी सारी डिजीज़ देखी, तो क्या हमें डिजीज़ करवानी ही चाहिए अब एक सबक सीखने के लिए? उससे बेटर क्या होता है, हम इसका प्रिवेंशन और कंट्रोल कर लें। तो हम डिजीज़ को कैसे प्रिवेंट कर सकते हैं अब देखते हैं। तो पहली बात है हाइजीन से। तो इसमें दो पर्सपेक्ट आते हैं, एक तो खुद का हाइजीन और दूसरा अपने सराउंडिंग का हाइजीन। नेक्स्ट बात, अगर हम वेजिटेबल बाहर से ला रहे हैं तो हमें उसको अच्छे से वॉश कर लेना चाहिए।
और रेगुलर क्लीनिंग रखनी चाहिए सीवर और टैंक्स की, ताकि डिजीज़ का स्प्रेड काफ़ी हद तक रुक सके। और अगर ये डिजीज़ वेक्टर बॉर्न है, मतलब मॉस्किटो वगैरह के थ्रू होती है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, एक चेक रखना पड़ेगा उन एरियाज़ का जहाँ पे ये मॉस्किटोज़ वगैरह ग्रो करते हैं, और उन एरियाज़ के अंदर ऐसा कंट्रोल रखना पड़ेगा कि इनका ग्रोथ बिल्कुल भी ना हो सके। एक और हमने एग्जांपल पढ़ा था गैम्बूसिया फ़िश का, उसके अंदर भी क्या है, वो भी एक प्रिवेंटिव मेजर्स है, क्योंकि हम अगर उस फ़िश को छोड़ देंगे तो मॉस्किटो की पॉपुलेशन ही ग्रो नहीं होगी, क्योंकि उनके लार्वा को ही कौन खा जाएगा, गैम्बूसिया खा जाएगा, और ये भी एक प्रिवेंटिव मेजर हो जाएगा। आप लोग और भी प्रिवेंटिव मेजर्स को अपनी मर्ज़ी से सोच सकते हो, जो कि आपको अपनी डे टू डे लाइफ से पता लगते हैं। अब जो इतनी सारी डिजीज़ हुई है, उनमें से कुछ डिजीज़ को, जैसे कि स्मॉल पॉक्स और पोलियो को, साइंटिस्ट ने वैक्सीन के थ्रू काफ़ी हद तक कंट्रोल कर लिया है। अब ये वैक्सीन का प्रोसीजर और कैसे वैक्सीन इम्यूनिटी प्रोवाइड करती है, ये सब हम अगले सेक्शन में देखेंगे, यानी कि इम्यूनिटी के अंदर। तो अब बात आती है कि इम्यूनिटी आखिरकार क्या होता है। तो इम्यूनिटी क्या एक ओवरऑल एबिलिटी है आपकी बॉडी की फाइट करने की, किससे, डिजीज़ कॉजिंग माइक्रो ऑर्गेनिज्म से। और कैसे फाइट करेंगे, with the help of immune system, जो कि हमारी बॉडी में इनबिल्ट होता है। अभी जो इम्यूनिटी होती है ये भी दो तरीके की होती है, एक होती है इन्नेट इम्यूनिटी और दूसरी होती है एक्वायर्ड इम्यूनिटी। अब ये जो इन्नेट इम्यूनिटी है ये हमें बाय बर्थ मिलती है, ठीक है, लेकिन ये एक्वायर्ड वाली इम्यूनिटी कब मिलेगी, आफ्टर बर्थ मिलेगी। अगली बात आती है कि इन्नेट वाली इम्यूनिटी नॉन स्पेसिफिक होती है, मतलब अगर बैक्टीरिया आएगा तब भी वो वैसे ही एक्ट करने वाली है, अगर वायरस आएगा फिर भी वैसे ही, प्रोटोजोन आएगा तो फिर भी वैसे ही, मतलब वो सबके लिए एक तरीके से एक्ट करने वाली है। लेकिन एक्वायर्ड इम्यूनिटी क्या होती है, स्पेसिफिक होती है, मतलब कोई स्पेसिफिक माइक्रोब आएगा तो उसके लिए स्पेसिफिक रिएक्शन करेगा वो। अगली बात आती है कि इनेट इम्यूनिटी के अंदर चार बैरियर्स को हमें पढ़ना होता है। तो पहला बैरियर क्या है, फिजिकल बैरियर। तो इसके अंदर दो चीज़ें आती हैं, स्किन और म्यूकस कोटिंग। आप सभी को पता है कि स्किन क्या करता है, आपकी पूरी की पूरी बॉडी को कवर कर कर करके कवर करके रखता है। ऐसे ही म्यूकस की कोटिंग क्या करती है, आपके इंटरनल ऑर्गन को कवर करके रखती है। ये दोनों बेसिकली क्या करते हैं, प्रिवेंट करते हैं माइक्रोब की एंट्री को। एंट्री को ही प्रिवेंट कर देंगे तो आगे उसका ग्रोथ नहीं होगा। लेकिन हम मान लेते हैं कि उसकी एंट्री किसी न किसी रीज़न से हो गई, फिर कौन से बैरियर से उसे झेलना पड़ेगा, वो है फिजियोलॉजिकल बैरियर।
ये कहाँ कहाँ होता है तो देखो, acid in stomach, saliva in mouth और टीयर्स इन आइज। अब अगर हम एसिड इन स्टमक देखें तो हमने देखा भी था इलेवेंथ क्लास में कि एसिड के डुअल फंक्शन थे। एक तो प्रोटीन का डाइजेशन में हेल्प करता था और दूसरी बात क्या करता था, जर्म्स को भी मार देता था। मतलब कौन से जर्म जो कि फिजिकल बैरियर को क्रॉस करके आए वो उनको कौन मार देगा, फिजियोलॉजिकल बैरियर मार देगा। ऐसी सलीवा के अंदर भी क्या होते हैं, लाइजोजाइम्स होते थे, जो कि क्या करते थे, वो भी माइक्रोब्स को किल करते थे माउथ के अंदर ही। नेक्स्ट बात आती है टीयर्स इन आइज़। आप सभी को पता है अगर धूल मिट्टी कुछ भी हमारी आंखों के अंदर जाता है तो फटाफट आंसू आने लग जाते हैं, जो कि एक प्रिवेंटिव मेजर आपकी बॉडी का। तो जब फिजिकल बैरियर्स ने एंट्री को प्रोहिबिट करा तो ये क्या करते हैं, ये ग्रोथ को प्रोहिबिट करते हैं, मतलब प्रिवेंट माइक्रोबियल ग्रोथ, माइक्रोब्स को ग्रो करने से ही रोक देते हैं। अब अगर हम मान लेते हैं कि फिजिकल बैरियर भी किसी माइक्रोब ने क्रॉस कर लिया, फिजियोलॉजिकल बैरियर भी क्रॉस कर लिया, तब हमारे पास थर्ड बैरियर है, सेलुलर बैरियर। इसके अंदर क्या आते हैं, सर्टेन ल्यूकोसाइट्स आते हैं, मतलब W B C, white blood cells आते हैं, जैसे कि पी एम एन एल। इसकी फुल फॉर्म क्या होती है याद रखना, पॉलीमॉर्फो न्यूक्लियर ल्यूकोसाइट, जैसे कि न्यूट्रोफिल्स। और कौन कौन से आते हैं इसके अंदर, मोनोसाइट्स और मैक्रोफेजेस। इन सबका काम क्या होता है बेसिकली, जो माइक्रोब आ गया है उसको फैगोसाइटोज करके डिस्ट्रॉय कर देना। अब फैगोसाइटोसिस क्या होता है, तो देखो आपने देखा है ना कि कैसे अमीबा अपना सूडोपोडिया फॉर्म करके खाने को इनगल्फ कर लेता है, वैसे ही ये जो डब्ल्यू बी सीज हैं जैसे कि न्यूट्रोफिल्स, मैक्रोफेजेस, ये क्या करते हैं, इन माइक्रोब्स को ढूंढ ढूंढ कर फैगोसाइट करते हैं। जैसे कि अपनी बॉडी के अंदर इनगल्फ कर लेंगे, जैसे अमीबा खाने को इनगल्फ करता है और उसके अंदर सिक्रीशन डालेंगे और उस माइक्रोब को मार देंगे। अब अगर बाई चांस इससे भी क्रॉस कर गया और इन्फेक्शन कॉज कर दिया किसी माइक्रोब ने आपकी बॉडी के अंदर, तब आपके पास कौन सा बैरियर है, साइटोकिनिन बैरियर। तो इस बैरियर के अंदर क्या होता है, जो वायरसेस इन्फेक्टेड सेल्स होती हैं वो क्या करते हैं, इंटरफेरेंस निकाल देती हैं। अब ये इंटरफेरॉन क्या करता है, ये प्रोटेक्ट करता है नॉन इन्फेक्टेड सेल को वायरल इन्फेक्शन से। ठीक है, तो ये बात हुई आपकी इनेट इम्यूनिटी की। अब देखो हमने जितने बैरियर्स देखे वो सबके लिए एक जैसे काम करेंगे। बैक्टीरिया आए, आपका वायरस आए, आपका प्रोटोजो आए, आपके वॉर्म्स आए, सबके लिए वो एक तरीके से काम करते हैं। लेकिन एक्वायर्ड इम्यूनिटी को अगर हम देखें तो ये कौन सी वाली इम्यूनिटी थी जो कि स्पेसिफिक थी। अब ये स्पेसिफिक क्यों पाती है, क्योंकि इसके पास एक करेक्टरिस्टिक होता है मेमोरी का, मतलब एक मेमोरी रख सकती है ये। अब देखते हो मेमोरी क्या होती है और कैसे रख पाती है। तो देखो दो रिस्पॉन्सेज होते हैं, एक प्राइमरी रिस्पॉन्स होता है और दूसरा सेकेंडरी रिस्पॉन्स होता है। इसको हम एनामेस्टिक रिस्पॉन्स भी बोलते हैं। अब देखो जब प्राइमरी रिस्पॉन्स होता है वो कब होता है, जब आप किसी भी पैथोजन को फर्स्ट टाइम इनकाउंटर कर रहे हो।
मतलब पहली बार आपको कोई डिजीज़ हुई तो उसको क्या बोलोगे? इनकाउंटर्ड फर्स्ट टाइम। अब ये क्या होगा, तब आपकी बॉडी एक तरीके से गेन करेगी नॉलेज कि इसको मारना कैसा है। तो कैसा होगा? लो इंटेंसिटी का होगा, क्योंकि टाइम कंज्यूमिंग होगा, क्योंकि आपकी बॉडी को ऑलरेडी नहीं पता इसको कैसे मारना है। लेकिन जब ये एक बार किल कर लेगी आपकी बॉडी इसको, तो क्या कर लेगी, उसकी मेमोरी को स्टोर कर लेगी, ठीक है। अब सेकेंडरी रिस्पॉन्स मतलब जब आप उसी माइक्रोब को सेकेंड टाइम इनकाउंटर कर रहे हो, थर्ड टाइम इनकाउंटर कर रहे हो, तब क्या होगा, एक हाई इंटेंसिटी रिएक्शन होगी या इनकाउंटर होगा। क्यों? क्योंकि आपको पता है कि उसकी मेमोरी ऑलरेडी स्टोर हो गई है और बॉडी को पता है कि इसको कैसे किल करना है, तो इसीलिए क्या होगा, यह हाई डेंसिटी का होता है। अब नेक्स्ट बात आती है कि ये जो रिस्पॉन्सेज कैरी आउट हो रहे हैं बॉडी के अंदर, ये कैसे कैरिड आउट होते हैं, किसकी हेल्प से होते हैं? तो किसकी हेल्प से होते हैं? लिम्फोसाइट्स की हेल्प से होते हैं, बी और टी लिम्फोसाइट्स की हेल्प से। अब हम B lymphocytes, T lymphocyte, antibody, antigen वगैरह को नेक्स्ट वीडियो के अंदर कवर करेंगे। आज की वीडियो के लिए सिर्फ इतना ही। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी है तो आप प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें और अपने डाउट्स को कमेंट सेक्शन के अंदर लिखें। Thank you.